Part of this mission.
This is not personal.
It is personal for me, sir. Terrorism इस दुनिया में सबके लिए पर्सनल होना चाहिए।
तो हेलो एंड welcome again दोस्तों।
hello and welcome.
देखो, देखा जाए तो एक टाइम तक पैट्रियोटिक मूवीज़ की बहुत डिमांड चलती थी, आज भी चल रही है, लेकिन उस टाइम पर लेट अगर हम ट्वेंटी बीस साल पहले की बात करें, बाईस तेईस साल पहले की बात करें, तो उस टाइम पर बहुत ऐसा मूवी का क्रेज चलता था पैट्रियोटिक मूवी का।
देखा जाए तो एक टाइम पैट्रियोटिक मूवीज की बहुत डिमांड चल रही है, आज भी चल रही है, लेकिन उस टाइम पर लेट अगर हम ट्वेंटी साल पहले की बात करें, बाईस तेईस साल पहले की बात करें, उस टाइम पर बहुत ऐसा पैट्रियोटिक मूवी बीच में ये आग ठंडी देखने को लेकिन उड़ी the strike पूरा
लेकिन बीच में ये आग थोड़ी सी ठंडी देखने को मिली, लेकिन जब उड़ी द सर्जिकल strike आई है उसने पूरा सिनेरियो ही चेंज कर दिया। पैट्रियोटिक मूवीज़ बनाने का मानो अब खेल सा हो गया है।
बनाने का
मतलब बहुत सी चीज़ें देखो उड़ी द सर्जिकल स्ट्राइक से कॉपी करी जा रही, जो उनके डायरेक्टर थे सब कुछ ऐसा नहीं था कि हमने पैट्रियोटिक मूवीज़ देखी नहीं थी।
डायरेक्टर थे, नहीं था कि हमने देखी नहीं।
उड़ी द सर्जिकल स्ट्राइक अगर आज भी थिएटर हाउस में चला दी गई, बाय गॉड 90% ऑडियंस दोबारा जाएगी और देख के भी आएगी।
सर्जिकल स्ट्राइक अगर आज हाउस में चला दी गई दोबारा जाएगी और देख के उनमें बहुत सी ऑडियंस मूवी को चार बार चुकी होगी, टाइम वो देखना चाहेंगे।
उनमें से बहुत सी ऑडियंस इस मूवी को चार बार देख भी चुकी होगी, लेकिन फिफ्थ टाइम वो फिर भी देखना चाहेंगे, क्योंकि वो मूवी वन टाइम वॉचेबल बिल्कुल नहीं थी।
टाइम बिल्कुल नहीं थी।
मात्र 25 करोड़ के वो के छोटे से बजट में बनाई गई थी और साढ़े तीन सौ करोड़ का भारी भरकम बॉक्स ऑफिस कलेक्शन उस मूवी ने किया था, क्योंकि उसका कंटेंट, उसका स्क्रीन प्ले, उसका विजन जो डायरेक्टर ने बारीकी दिखाई थी उसमें, और उसके बाद जो विकी कौशल ने छाप छोड़ी थी, वो कंटेंट, वो मूवी की बात ही अलग थी।
पच्चीस करोड़ बजट बनाई गई थी और साढ़े तीन सौ करोड़ का भारी भरकम क्योंकि उसका कंटेंट, उसका उसका विजन बारीकी दिखाई थी छाप छोड़ी थी, वो कंटेंट बात ही next next same content and पे अगर हम बात
Next to next level. Same content and patriotic base पे अगर हम बात करें तो Tejas Movie को आज रिलीज करा गया है Kangana Ranaut की।
रिलीज़ Kangana Ranaut, Kangana Ranaut देखा जाए तो एक्ट्रेस का भी बिल्कुल कम विकी कौशल का पोटेंशियल बिल्कुल सेम है, लेकिन Tejas जो स्टोरी है, की जो कहानी भाई साहब मूवी ठीक मस्त है,
Kangana Ranaut अगर देखा जाए तो इस एक्ट्रेस का भी पोटेंशियल बिल्कुल कम नहीं है। विकी कौशल और इसका पोटेंशियल बिल्कुल सेम है, लेकिन Tejas की जो स्टोरी है, Tejas की जो कहानी है, भाई साहब मूवी ठीक है, मस्त है, पैट्रियोटिक कंटेंट पर इस मूवी को बेस किया गया है और yes and I also have a patriotism feeling for my country.
बेस किया गया है also have a for my country.
तो Yes, ये चीज़ सब कुछ Tejas में हमें एक देखने को, मतलब एक उम्मीद ये सेट करी जा रही थी कि यस यार एरियल मूवी है, first ever aerial movie है, जो अभी तक ऋतिक रोशन की फाइटर मूवी को बताया जा रहा था, लेकिन देखा जाए तो अब ये टैग Kangana Ranaut की इस मूवी ने ले लिया है।
Yes, ये चीज़ Tejas में हमें देखने को सेट करी जा रही थी aerial movie, aerial movie है जो अभी तक बताया जा रहा था। देखा जाए तो ये Kangana Ranaut ने ले लिया है।
बट हुआ ये कि इस मूवी में हमें नया कुछ देखने को मिला नहीं।
हुआ ये हमें नया देखने को मिला, ऐसी पाँच छः फिल्में बहुत अच्छी फिल्में हैं
ऐसी पाँच से छः फिल्में हैं, बहुत हैं, मतलब ऐसी बहुत सी फिल्में हैं जो इस पेट्रोटिज्म पर हमें मूवी दिखाई जाती थी, और जब Tejas देख रहे थे तो ऐसा कुछ लग नहीं रहा था कि ये नया है, बिल्कुल सेम ऐसा लग रहा था कि ये चीज़ दोबारा से हमें वही चीज़ देखने को मिल रही है।
मूवी दिखाई जाती Tejas देख रहे थे रहा था कि ये सेम ऐसा लग रहा था कि दोबारा से को मिल रही है।
देखकर ये लग रहा था कि चार पांच मूवी का हमने मसाला उठाकर एक नए मसाला बनाकर दिखाने की कोशिश करी।
लग रहा था कि चार का मसाला उठाकर
उड़ी द सर्जिकल स्ट्राइक की बहुत हद तक एक बार के लिए याद आई।
कोशिश की बार के लिए
डायलॉग मैं कहूँगा वही एक पुराने थे कि नया हिंदुस्तान है, ये घर में घुस के मारता है, जो उड़ी द सर्जिकल स्ट्राइक में हम पहले भी देख चुके थे।
पुराने हिंदुस्तान है, ये इसके मारता है,
वही चीज़ वॉर, पाकिस्तान से पंगा, पाकिस्तान में घुस के मारना, यही चीज़ देखने को मिला है जो पिछली बहुत सी मूवीज़ में हम देख भी चुके थे।
वही और पंगा पाकिस्तान मारना देखने को मिला है।
तो यही चीज़ tejas में भी एक बार के लिए कॉपी होने को मिला, देखने को मिला।
में भी
मूवी की रन टाइम छोटी है, इस वजह से आपको बोरियत तो बिल्कुल महसूस नहीं होगी।
देखने को मिला। से आपको महसूस नहीं
वन टाइम वॉचेबल मूवी है। ऐसी मूवीज अगर हम देखते हैं तो एक अंदर से जो इंस्पिरेशन, एक जो मोटिवेशन निकलता है, जो फाड़ने को अंदर से करता है, वो चीज़ फिलहाल यहाँ से देखने को नहीं मिली।
ऐसी मूवी निकलता है फाड़ने को अंदर से करता है, वो चीज़
It means ये कि गूज़बम्प्स नहीं आए, क्योंकि ऐसी मूवीज़ में गूज़बम्प्स की बिल्कुल कमी नहीं होती।
it means ये नहीं। ऐसी मूवी
आप उड़ी द सर्जिकल स्ट्राइक देखें, आपकी आंखें कई बार गीली हो जाएंगी, वहाँ पर ऐसे ऐसे मोमेंट आएंगे कि गूज़बम्प्स उठ जाएंगे।
हो जाएंगे, हो जाएंगे
जबकि आप वो मूवी थर्ड टाइम या फोर्थ टाइम देख रहे होगे तब भी आपको लगेगा कि यार अब क्या होगा, आने वाला सीन आपको पता होगा, लेकिन तब भी आपको मज़ा आएगा।
या फोर्थ तब भी आपको लगेगा होगा, लेकिन तब मजा आएगा।
एक्ट्रेस के मामले में Kangana Ranaut बिल्कुल भी पीछे नहीं हटी, उनसे जितना हो सका उन्होंने पूरा निचोड़ के डाला है।
Kangana Ranaut छोड़ के डाला है।
एरियल शॉट्स अगर हम कहें इस मूवी में तो यार क्लोजअप्स ही लिए गए हैं।
एरियल शॉट अगर हम कहें इस मूवी में लिए गए
वीएफएक्स का अच्छा खासा इस्तेमाल किया गया है, लेकिन कहीं कहीं पर पकड़ में आ रही थी ये, तो मतलब इतना एक्सीलेंसी वहाँ देखने को नहीं मिला वीएफएक्स के मामले में, लेकिन बाकी बहुत सी चीज़ें वहाँ बहुत ही ज़बरदस्त थी।
लेकिन कहीं पकड़ में आ मतलब लेकिन बाकी वहाँ जबरदस्त।
दूसरा अगर मैं आपको बताऊँ तो ये बायोग्राफी, ये मूवी सेट करी गई है in the base of Indian air force pilot Tejas Gill के ऊपर।
अगर मैं आपको बताऊं बायोग्राफी है Indian force pilot Tejas Gill के जबरदस्त कहानी उनकी वीरांगनाओं को दिखाया गया है,
ये ज़बरदस्त कहानी है, तो उनकी वीरांगनाओं को इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से दिखाया गया है। उन्हें एक टिपिकल फीमेल फाइटर दिखाया गया है जो जो इजी टास्क या फिर इजी मिशन नहीं लेती हैं।
दिखाया गया है जो नहीं
उन्हें जब भी कॉल आउट किया जाता है किसी खतरनाक मिशन के लिए किया जाता है, किसी हार्ड टास्क के लिए किया जाता है।
किया जाता है, ये किया जाता है, किसी हार्ड टास्क किया जाता है।
लाइक कि यहाँ ये दिखाने की कोशिश करी गई थी, एक एजेंट है हमारे जो टेररिस्ट के कैद में पाकिस्तान में थे, तो उन्हें सेफली वापस लाना है, क्योंकि एक हिंट वो आंखों से देख चुके थे कि भाई साहब हमारे पास है इन्फॉर्मेशन, मतलब मेरे पास है एक ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन, अगर ये लोग मुझे यहाँ मार देते हैं तो वहाँ बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाएगी।
यहाँ करी गई थी है हमारे जो पाकिस्तान में थे वापस लाना है, वो आंखों से देख भाई साहब हमारे पास फॉर्मेशन अगर ये यहाँ मार देते हैं बहुत हो जाएगी।
दैट्स वाई कि tejas गिल को कॉल आउट किया जाता है और उन्हें सेफली वहाँ से निकालने की कोशिश करी जाती है और वो मिशन वहाँ सक्सेसफुल भी होने को मिलता है।
That's why कि किया जाता है सेफली वहाँ से निकालने की जाती है और वो भी मिलता है।
स्टार्टिंग मूवी की करी गई थी एक रेस्क्यू मिशन के टाइप से, तो वहाँ एक ये चीज़ सेट करने के लिए बड़ा ही अच्छा गेम खेला <laughs> डायरेक्टर ने कि ऑडियंस यहाँ पर कनेक्टेड हो जाए, और यस ऑडियंस कनेक्ट हुई।
मिशन के टाइम तो वहाँ एक करने के लिए बड़ा ही गेम खेला डायरेक्टर ऑडियंस हो जाए, यस और की वीरांगना बहुत
और tejas गिल की वीरांगना बहुत ही सॉलिड तरीके से दिखाया गया है, जिसमें Kangana Ranaut ने कोई भी कमी नहीं छोड़ी।
Kangana Ranaut ने कोई भी
तो मैंने मूवी देख ली, मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है, आपने मूवी देख ली, आपका क्या एक्सपीरियंस है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना।
मैंने मूवी ये पॉइंट आप आपका क्या एक्सपीरियंस जरूर मिलते हैं वीडियो में।
मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।